हेलो स्टूडेंट्स, मैं करतार सिंह तंवर आपका English की क्लास में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। I welcome all of you guys. आज हमारा जो टॉपिक है वो है One Word Substitution. It means आपको English में कुछ शब्द दिए होंगे और उन शब्दों के लिए आपको एक शब्द यूज़ करना है। तो ये टॉपिक हमारा वोकैब का टॉपिक है, वोकेबलरी जो आप याद करते हैं उसका टॉपिक है। और इसकी मैंने आपको एक लिस्ट अवेलेबल करवाई है जो आप सबके पास होगी। उस थियरी को आप पहले पढ़ें। उसमें मैंने करीब मोर देन 500 वर्ड्स दिए हैं, वन वर्ड्स दिए हैं, उनको आप लर्न कर लें। वो सभी One Word वो हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, उनमें से मोस्टली जो वर्ड्स हैं वो एग्ज़ाम में पूछे भी गए हैं, तो आप उनको ना याद करना शुरू कर दें। 10 वर्ड्स, 20 वर्ड्स है ना, डेली उसको आप लर्न करना शुरू कर दें। थोड़ा उनको कनेक्ट करें, उनको याद करें। और आ, अच्छी वोकैब करने के लिए आप English की न्यूज़ सुनें, English न्यूज़पेपर पढ़ें, तो, तो उससे जो वोकेबलरी आपने याद की जब आपको दिखेगी तो वो और ज़्यादा अच्छी मेमोराइज हो जाएगी, उसको आप लिंक कर पाएंगे, ठीक है ना। तो आप उनको याद करना शुरू करें और वो जब याद हो जाएं तो फिर आप ये क्वेश्चन सॉल्व करें। तो आ, बहुत अच्छा लगेगा आपको जब आप ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, अगर आपकी वोकैब वो आपने याद की हुई है। तो मैंने आपको मैटर अवेलेबल कराया हुआ हुआ है, तो आप उसी को लर्न करें और फिर उसके बाद इन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करें। ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको, ये एग्जाम क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ये अलग-अलग एग्जाम्स में आए तो वो कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं, किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और कैसे उनके आंसर्स देने हैं, One Word क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं, उस पर हम लोग बात करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो देखिए, One who runs away from justice is called a. College lecturer का एक एग्जाम हुआ था 2015-16 के अंदर, तो उसका एक क्वेश्चन है One Word का आ, कि एक व्यक्ति who runs away, जो भाग जाता है फ्रॉम जस्टिस, न्याय से आ, भागता है, is called, जो न्याय होना चाहिए बट वो न्याय से दूर भाग जाता है, भगोड़ा होता है, उसको हम फ्यूजिटिव कहते हैं। फ्यूजिटिव it means जो दूर भागता है, जो uh, मतलब न्याय से दूर भागता है। Once one who runs away from justice, भगोड़ा भी उसको आप हिंदी में कहते हैं, तो ये फ्यूजिटिव होगा। अच्छा, इनविंसिबल क्या होता है? जिसको आप जीत नहीं सकते, अपराजित, अजय। इनजस्टिस अन्याय, तो फ्यूजिटिव होगा जिसको हम भगोड़ा भी कहते हैं, ठीक है ना, भगोड़ा भी इसे कहा जाता है।
भगोड़ा होता है, ठीक है, भगोड़ा जो भागता है। आपके नोट्स में मैंने दिया हुआ है fugitive, ones who run away, one who runs away from justice is known as fugitive, ठीक है। अब आगे देखते हैं, a word which is no longer in use, एक ऐसा शब्द जो अब यूज में नहीं है, जो अब यूज में नहीं है उसको हम बोलते हैं ऑब्सलीट। क्या कहते हैं उसको हम लोग? ऑब्सलीट। एब्सोल्यूट यानी तो पूर्ण, कंप्लीट होता है। एम्बिगुअस का मतलब होता है द्विअर्थी। ऑब्सलीट, ऑब्सलीट मीन्स अप्रचलित, अप्रचलन, ऐसा शब्द जो अब प्रचलन में नहीं है, जब नहीं रहा, उसको हम बोलते हैं ऑब्सलीट। इक्विवोकल और एम्बिगुअस ये दोनों ऑलमोस्ट सेम शब्द होते हैं, जिनके अर्थ द्वि होते हैं, अस्पष्ट अर्थ होते हैं, उनको आप बोलते हैं एम्बिगुअस, इक्विवोकल। ऑब्सलीट होता है अप्रचलन में, जो अब, अब, अब चलता नहीं है, no longer in use, no longer in use. तो हमारा इसका आंसर होगा ऑब्सलीट, ऑब्सलीट, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद होना चाहिए और ऑब्सलीट मैंने वर्ड दे रखा है, आपको लर्न कर लें और आप क्वेश्चन कर सकते हैं इजीली। 3rd देखिए, a child born after the death of its father, एक ऐसा बच्चा जो अपने फादर की मौत के बाद पैदा हुआ, पिताजी एक्सपायर हो गए थे तो I think कि उसकी माँ जो है वो प्रेग्नेंट रही होगी उस समय, लेकिन वो उसके फादर अचानक एक्सपायर हो गए। फादर के एक्सपायर होने के बाद जो बच्चा पैदा हुआ उसको पोस्ट ह्यूमस कहते हैं। पोस्ट ह्यूमस, पोस्ट यानी बाद में, ह्यूमस उसके पिता के मरने के बाद जो पैदा हुआ उसको पोस्ट ह्यूमस कहते हैं। और हाँ, कई बार इस वर्ड को हम ऐसे भी यूज कर लेते हैं, कोई ऐसी बुक, कोई ऐसा लिटरेचर जो किसी व्यक्ति के मरने के बाद, किसी व्यक्ति के मरने के बाद पब्लिश हुई हो, कोई किसी का वर्क, किसी की बुक, किसी की पोएम, पोइट्री अगर किसी लेखक के मरने के बाद होती है तो उसको भी पोस्ट ह्यूमसली, अ, पब्लिश्ड कहा जाता है। पोस्ट ह्यूमस होता है मतलब कोई भी कृति, कोई भी बच्चा मरने के बाद पैदा होता है उसको पोस्ट ह्यूमस कहते हैं। रिक्ल्यूज का मतलब होता है जो एकांकी, जो अकेला होता है। पोलीग्लॉट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसका आंसर तो पोस्ट ह्यूमस हो जाएगा, मैं बाकी वर्ड्स बता रहा हूँ। पोलीग्लॉट होता है, ये काफी बार क्वेश्चन पूछा गया है। Polyglot means a person who knows more than one language, जो एक से ज्यादा लैंग्वेज जानता है उसको पॉलीग्लॉट कहते हैं। समंथन ये कोई वर्ड नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा पोस्ट ह्यूमस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। Undue favour shown by holder of high office to his relatives. कई बार क्या होता है, जो कोई बड़ा अधिकारी होता है, बड़ा ऑफिसर होता है, जिसके पास हाई ऑफिस होता है, होल्डर ऑफ हाई ऑफिस, जो बड़ी पोस्ट का अधिकारी होता है, वो अपने रिलेटिव्स को ना अनड्यू फेवर करता है। जो बड़े अधिकारी होते हैं वो अपने ही रिलेटिव्स को जॉब दिलवा देते हैं, उनको एक्स्ट्रा फ़ायदा दे देते हैं, तो वो भाई भतीजावाद करते हैं। तो जब कोई बड़ा अधिकारी अपने रिलेटिव्स को अपनी पोस्ट का फ़ायदा दे, अनड्यू फेवर दे, तो ऐसी जो ये इंसिडेंट होता है इसको हम लोग कहते हैं नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद, नेपोटिज्म। तो ये नेपोटिज्म आपका आंसर हो जाएगा। ओलिगार्की होता है कुलीन तंत्र, कुलीन तंत्र, बड़े लोगों का राज, कुलीन तंत्र। परजरी होता है झूठी गवाही, झूठी गवाही, परजरी, परजरी, झूठी गवाही। वैंडलिज्म होता है तोड़फोड़, जो संपत्ति होती है पब्लिक प्रॉपर्टी, उसको जब भीड़ रायट जब तोड़ती है, फोड़ती है, बसों को जला देती है, बिल्डिंग्स को तोड़ देती है, आग लगा देती है, आगजनी कर देते हैं, उसको आप बोलते हैं वैंडलिज्म। किसी प्रॉपर्टी को ऐसे बर्बाद करना, तोड़फोड़ कर देना, उसको नुकसान पहुंचाना, it is known as vandalism. और परजरी होता है झूठी गवाही, ओलिगार्की होता है कुलीन तंत्र, नेपोटिज्म होता है भाई भतीजावाद, भाई भतीजावाद। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा भाई? अपने भाई भतीजों को, रिश्तेदारों को फायदा उठाना, उनको फायदा देना, that is known as nepotism. तो आपका इस फोर्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नेपोटिज्म। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। इस तरह आप सॉल्व करें, एक एक शब्द का मतलब पता होना चाहिए कि इसका ये अर्थ है, इसका ये अर्थ है, इसका ये अर्थ है, इसलिए आंसर ये वाला होगा। इस तरह से अगर आप पूरे दिमाग को खोल के और पूरे क्वेश्चन को खोल के करेंगे तो ये आपको लंबे टाइम तक याद रहेंगी चीज़ें। ये, ये rpscschoollecturer GK 2016 में पूछा गया क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं। Fifth question, that can not be seen through. ऐसी चीज जो कि किसी के अपना, that can not be seen through, कि आप किसी वस्तु के थ्रू उसमें से होकर देख नहीं सकते। कोई चीज जैसे अब ये पत्थर की दीवार होती है, उसके आर पार आप नहीं देख सकते, लकड़ी के आर पार आप नहीं देख सकते। तो जिन चीजों के आप आर पार देख नहीं सकते, can not be seen through, उसको आप कहते हैं ओपेक। ओपेक अपारदर्शी। ट्रांसपेरेंट होता है पारदर्शी, इसके तो आप आर पार देख सकते हैं, तो ये तो अपार, ये तो पारदर्शी होता है।
और ट्रांसल्यूसेंट, ट्रांसल्यूसेंट होता है अर्ध पारदर्शी, थोड़ा बहुत देख सकते हैं, अर्ध पारदर्शी होता है, पूरा नहीं देख सकते पर थोड़ा बहुत देख सकते हैं। इवन अच्छा ओपेक, ओपेक मतलब हो गया पारदर्शी, ठीक है ना, क्या हो गया इसका मतलब पारदर्शी। और जो आपका इवनसेंट है ये वो चीज होती है जो आ, मतलब जल्दी ही टूट जाती है। इवनसेंट क्षणभंगुर, जो कुछ समय में ही टूट जाए, क्षणभंगुर होता है। ये सब मैंने आपको नोट्स में दिए हुए हैं शब्द, उनको वहां से देख लेना आप लोग। और ओपेक होता है, ओपेक होता है अपारदर्शी, जिसके आर पार आप देख नहीं सकते। तो देखना आप, जब आप एंटोनिम्स पढ़ेंगे, विलोम शब्द पढ़ेंगे, तो उसमें ये ओपेक जो है ये ट्रांसपेरेंट का ऑपोजिट होगा, ये इसका ऑपोजिट होता है ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट पारदर्शी और ओपेक यानी अपारदर्शी। और जो थोड़ा बहुत दिखता है उसको हम बोलते हैं ट्रांसुलेंट। और ये इवनसेंट ये अलग ही वर्ड है, इसका मतलब कोई चीज़ जो जल्दी टूट जाती हो, क्षणभंगुर हो, उसको आप इवनसेंट कहते हैं। तो अपना आंसर इसमें होना चाहिए ओपेक, ठीक है ना, अपारदर्शी, जिसको आप, जिसके आर पार आप देख नहीं सकते, that is known as opaque. Next देखिए आप क्वेश्चन, गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स। जब ऑफिशियल्स, ऑफिसर्स, अधिकारियों के द्वारा, नौकरशाही के द्वारा जब कोई शासन किया जाता हो तो उसको आप हिंदी में नौकरशाही कहते हैं, इंग्लिश में उसको आप ब्यूरोक्रेसी कहते हैं। तो bureaucracy will be the answer, bureaucracy. Autocracy क्या होता है? जब राज करने वाला कोई एक, ऑटो कोई एक ही हो, एक तंत्र। ये तो होता है नौकरशाही, ये होता है एक तंत्र, जब एक ही राज करने वाला हो। एरिस्टोक्रेसी वही ओलिगार्की की तरह है, कुलीन तंत्र या कह सकते हैं अभिजात वर्ग, जो बहुत अभिजात वर्ग के लोग हैं, जो बहुत ही हाई एरिस्टोक्रेटिक पीपल है, उनके द्वारा जो शासन होता है उसको एरिस्टोक्रेसी कहते हैं। बड़े लोगों के द्वारा जो कुलीन तंत्र हैं, जो अभिजात वर्ग के लोग हैं, उनके द्वारा शासन करना, दैट इज नॉन एरिस्टोक्रेसी। और डेमोक्रेसी यानी प्रजातंत्र, आप जानते होंगे जब a government by people for the people of the people, that is known as democracy. Aristocracy aristocrat लोगों के द्वारा, अभिजात वर्ग के द्वारा लोग शासन जो होता है उसको बोलते हैं। ऑटोक्रेसी होता है एक तंत्र, ठीक है ना, और ब्यूरोक्रेसी होता है ऑफिशियल्स के द्वारा। तो अपना आंसर हो जाएगा ए, ब्यूरोक्रेसी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। One who will never cease to exist, ऐसी चीज जो कभी भी एग्जिस्ट होने से सीज नहीं होगी, रुकेगी नहीं, मतलब जो हमेशा रहेगी, उसका अस्तित्व कभी सीज नहीं होगा, उसका अस्तित्व कभी बंद नहीं होगा, वो हमेशा रहेगा, अमर है वो, अमर। तो इमोरल तो अनैतिक होता है, इम्पॉसिबल जिसे कोई चीज गुजर ना सके, इमॉर्टल अमर।
जो मरता नहीं हो, तो ये आंसर हो जाएगा स्क्रिप्चर। स्क्रिप्चर का मतलब होता है ये जो आलेख वगैरह जो स्क्रिप्चर्स होते हैं, मतलब धार्मिक ग्रंथ वगैरह, उनको आप कहते हैं स्क्रिप्चर। तो अपना हो जाएगा इमोर्टल, अमर। नेक्स्ट देखिए, अ बुक और पेपर रिटर्न बाय हैंड, जो हाथ से लिखते हैं पेपर आप, उसको आप कहते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट, हस्तलिखित मैन्यूस्क्रिप्ट। टाइप स्क्रिप्ट जो टाइप से लिखते हैं, स्क्रिप्ट मतलब लिखा हुआ, मैन्यूस्क्रिप्ट यानी हस्तलिखित, हस्तलिखित जो हाथ से लिखा गया। ए बुक और पेपर रिटर्न बाय हैंड, तो वो हो जाएगा मैन्यूस्क्रिप्ट। मिसक्रिएंट तो अपराधी होता है, मिसक्रिएंट यानी अपराधी, दोषी, तो यहां कोई इसका लेना देना नहीं है, ये तो बिल्कुल ही आ, गलत होगा। मिसक्रिएंट तो अपराधी होता है, ठीक है। तो अपना आंसर हो जाएगा सी, एट्थ का आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट देखते हैं, speech delivered on the spot without preparation, ऐसा भाषण जो बिना तैयारी के आप देते हैं उसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग आशु भाषण। अचानक बोला कि इसको बोलना है, आप खड़े और उस टॉपिक पे आप बोलने लगे, उसके लिए आपने कोई तैयारी नहीं की थी, उसे आप बोलते हैं एक्सटम्परी। एक्सटम्परी, एक्सटम्परी, अनप्रिपेयर्ड जो तैयार नहीं हुआ था, अनरिहर्स की रिहर्सल नहीं की, ये तो नॉर्मल वर्ड हो गए, प्रॉपर वर्ड इसके लिए है एक्सटम्परी। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? एक्सटम्परी, आशु भाषण, एक्सटम्परी, ठीक है ना, एक्सटम्परी यानी कि तुरंत बिना रिहर्सल के, बिना तैयारी के जो भाषण होता है, जो अचानक आपको देना पड़े ऑन the spot, उसको आप कहते हैं एक्सटम्परी, ठीक है ना। तो आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग question number ten, medical examination of body held after death. कोई व्यक्ति मर जाए और मरने के बाद उसका जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है कि भाई इसकी मौत किस वजह से हुई, क्या कारण रहा होगा, उसको आप बोलते हैं पोस्टमार्टम। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आती है, उससे पता लगता है कि ये इसकी मौत कैसे हुई। तो डेड बॉडी मरने के बाद, आफ्टर डेथ, मरने के बाद शरीर का जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है उसे आप पोस्टमार्टम कहते हैं। आंसर ए हो जाएगा। सुसाइड यानी खुद को मार देना होता है, killing of one self. Patrimony होता है पैतृक संपत्ति, पिता, पैट्री यानी पिता, पिता से जो मनी मिलता है, जो पिता से जो पैसा मिलता है उसको आप बोलते हैं पैट्रीमनी। तो इसको पैतृक संपत्ति भी कहते हैं हिंदी में, पैतृक संपत्ति जो आपको परिवार से, खानदान से मिलती है। और मैट्रीसाइड होता है माँ की हत्या, मातृवध, Killing of mother, killing of mother is known as matricide, माँ को मारना। अच्छा, पैट्रीसाइड होता है पिता को मारना, बट ये पैट्रीमनी है, पैट्रीमनी यानी पैतृक संपत्ति। सुसाइड, साइड का मतलब किलिंग होता है, साइड का मतलब किलिंग होता है, तो सुसाइड खुद को मारना, पैट्रीसाइड पिता को मारना, मैट्रीसाइड माँ को मारना, फैट्रीसाइड भाई को मारना, सोसरीसाइड बहन को मारना, पेरीसाइड किसी रिश्तेदार को मारना, रेजिसाइड राजा को मारना। तो इस सी I D side कहीं लग गया, होमिसाइड किसी नर मानव की हत्या करना, ठीक है ना। जीनोसाइड पूरे जाति को ही मार देना, संहार कर देना, एक साथ बहुत सारे लोगों को ख़त्म कर देना, जैसे कि नेपोलियन और हिटलर वगैरह ने किया था, तो वो जीनोसाइड होता है। तो सी I D side लग जाए, सी I D side लग जाए तो उसका मतलब किलिंग है, हत्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा पैट्रीमनी पैतृक संपत्ति, और मैट्रिसाइड मातृवध माँ की हत्या, सुसाइड खुद को मारना, पोस्टमार्टम यानी मरने के बाद डेड बॉडी का मेडिकल एग्जामिनेशन करना, तो पोस्टमार्टम इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ए आंसर होगा। अब आप क्वेश्चन नंबर 11 देखिए, the school for infants and young children, छोटे बच्चों का, इन्फेंट्स शिशु, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनका, छोटे बच्चों का स्कूल क्या कहलाता है? लाइब्रेरी नहीं, किंडरगार्टन कहलाता है, बिल्कुल किंडरगार्टन। मोनेस्ट्री मठ होता है, जो बौद्ध भिक्षु वगैरह या जो साधु लोग जहाँ रहते हैं उसको आप मोनेस्ट्री कहते हैं। और म्यूजियम संग्रहालय होता है जहाँ पुरानी चीज़ों को या कुछ अलग चीज़ों को आप म्यूजियम में रखते हैं ताकि लोग आएँ, देखें, एंजॉय करें, उन चीज़ों को एक्सपीरियंस करें, उसके लिए म्यूजियम होता है। मोनेस्ट्री जो साधु लोग होते हैं, जो मंक्स होते हैं, उनके लिए होता है। किंडरगार्टन छोटे बच्चों का स्कूल होता है। तो किंडरगार्टन आपने जो स्कूल जो जुड़े हुए हैं, जो टीचर्स हैं वो जानते हैं किंडरगार्टन पद्धति छोटे बच्चों को पढ़ाने के तरीके होते हैं उसके अंदर। तो किंडरगार्टन है छोटे बच्चों का स्कूल। आगे देखिए, one who collects postage stamps, वो लोग जो कि पोस्टेज स्टैम्प को कलेक्ट करते हैं। स्टैम्प कलेक्ट करने वाले को क्या बोलते हैं? जो डाक टिकट को संग्रह करते हैं, डाक टिकट संग्रह करता, उसको बोलते हैं फिलाटेलिस्ट। फिलाटेलिस्ट, फिल यानी प्रेमी, लवर। जहां फिल वर्ड आ गया उसका मतलब लवर होता है, फिलाटेलिस्ट। और फिलाटेलिस्ट का मतलब होता है जो डाक टिकट का लवर है, जो डाक टिकट को इकट्ठा करता है, स्टैम्प को इकट्ठा करता है, पोस्टेज को इकट्ठा करता है, पोस्टेज स्टैम्प्स को इकट्ठा करता है, उसे फिलाटेलिस्ट कहते हैं। और ये क्वेश्चन अलग-अलग एग्जाम्स में कई बार पूछा गया है, तो फिलाटेलिस्ट को आप याद कर लें। फिलाटेलिस्ट मतलब होता है लवर ऑफ पोस्ट स्टैम्पेज, डाक टिकट संग्रहकर्ता, डाक टिकट संग्रहकर्ता उसको आप बोलते हैं फिलाटेलिस्ट। लेक्सिकोग्राफर होता है जो डिक्शनरी बनाते हैं ना जो लोग, उनको बोलते हैं लेक्सिकोग्राफर। शब्द संग्रह लेखक, जो शब्दों का कलेक्शन करते हैं उनको लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। प्लम्बर होता है, प्लम्बर जो होता है अपना ये नल वल जो ठीक करते हैं उनको कहते हैं। टेलीपैथिस्ट ये वो लोग होते हैं जो टेली दूर बैठे ही आपके दिमाग को पढ़ लेते हैं, मतलब आपके मन में क्या चल रहा है उसको जान लेते हैं, उसको आप कहते हैं टेलीपैथिस्ट। प्लम्बर होता है नल वगैरह सही करने वाला, फिलाटेलिस्ट होता है डाक टिकट संग्रहकर्ता, और लेक्सिकोग्राफर होता है जो डिक्शनरी लिखते हैं ना या जो शब्द संग्रह करते हैं उन लोगों के विशेषज्ञ को आप लेक्सिकोग्राफर कहते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर अपना हो जाएगा सी, ट्वेल्थ का आंसर सी हो जाएगा। फिर आगे देखते हैं thirteen, one who believes in offering equal opportunities to women, जो विमेन को समान अधिकार देने की बात करते हैं उनको हम बोलते हैं फेमिनिटिस्ट। फेमिनिस्ट क्या बोलते हैं? फेमिनिस्ट। आंसर हो जाएगा फेमिनिस्ट। महिलाओं के उत्थान की जो बात करते हैं उन्हें आप फेमिनिस्ट कहते हैं। फैटलिस्ट होते हैं जो फैटल, भाग्य पे विश्वास करते हैं, भाग्यवादी। ये भाग्य पर सब कुछ छोड़ देते हैं कि भाई जो होगा देखा जाएगा, सब कुछ पहले से लिखा हुआ है, सब कुछ पहले से तय है, भगवान ने सोच रखा है किसके साथ क्या होगा, तो हमें कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रयास करने की ज़रूरत नहीं है। इन लोगों को आप बोलते हैं फैटलिस्ट। फेमिनिस्ट वो लोग होते हैं जो फेमिन, फेम, फीमेल से वर्ड बना, फेमिनिस्ट जो महिलाओं के उत्थान की बात करते हैं, उनको इक्वल राइट्स देने की बात करते हैं, तो अपना आंसर ये हो ही जाएगा। लिबरल होते हैं जो मतलब उदारवादी होते हैं, ये ना बहुत कट्टर नहीं होते, हर चीज़ में अच्छाई देखने की कोशिश करते हैं और चीज़ों को ना माफ़ करने की कोशिश करते हैं, उदारवादी होते हैं, अच्छे लोग होते हैं, मतलब उदारवादी होते हैं, कट्टर नहीं होते। और फेमिनिन ये कोई शब्द ही नहीं है, ये तो कोई शब्द ही नहीं होता, गलत है। तो अपना आंसर इसका हो जाएगा थर्टीन का बी, ठीक है, फेमिनिस्ट जो विमेन को इक्वल अपॉर्चुनिटीज देने की बात करते हैं। Fourteen, a writing which is incapable of being read, ये कई बार पूछा गया है, थ्री फोर टाइम्स तो आप देखेंगे इस क्वेश्चन को आज ही। Incapable of being read, incapable of being read, जिसको आप पढ़ नहीं सकते हो, बीइंग रेड, ये एक्चुअली पैसिव वॉइस है तो रेड थर्ड फॉर्म आएगी। A writing which is incapable of being read, जिसको आप पढ़ नहीं सकते, मतलब ऐसी राइटिंग जो पढ़ने में नहीं आती, इसको शुद्ध हिंदी बोलते हैं अपठनीय, जिसको आप पढ़ नहीं सकते। अपने यहाँ राजस्थान में लोग बोलते हैं सूगली राइटिंग है साहब, समझ में नहीं आ रही क्या लिखा है, तो उसको बोलते हैं इलेजिबल, इलेजिबल। इनडोमिटेबल तो होता है अमिट, इनडोमिटेबल।
नहीं, अमिट नहीं होता, वो इडेलिबल होता है। इनडोमिटेबल होता है अपराजित, जिसको आप पराजित नहीं कर सकते, अपराजित। इनडोमिटेबल, जिसको आप पराजित नहीं कर सकते। अनइंटेलिजिबल, जो इंटेलिजेंट नहीं हो। इनकॉरिजिबल, इसका मतलब होता है जिसे ठीक नहीं कर सकते, जिसे सुधारा ना जा सके, करेक्ट ना किया जा सके, इनकॉरिजिबल, सुधारा ना जा सके। ये देखना बार बार मिलेंगे आपको आगे। और इलेजिबल, इलेजिबल मतलब होता है अपठनीय। ये काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार आएगा क्वेश्चन, तो आंसर हो जाएगा डी, इलेजिबल, अपठनीय, जिसको आप पढ़ नहीं सकते उसे आप बोलते हैं इलेजिबल। जिसकी राइटिंग समझ में नहीं आती हो, हैंड राइटिंग समझ में ना आए, जिसको पढ़ नहीं सकते हो आप, उसको बोलते हैं इलेजिबल। इनकॉरिजिबल होता है जिसे सुधारा ना जा सके, और ई इनडोमिटेबल होता है अपराजित, जिसे पराजित ना किया जा सके, अजेय हो जो, जिसको जीता ना जा सके। तो आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, yearly return of a particular date, ऐसी डेट जो हर साल रिटर्न होती है और उसको आप सेलिब्रेट करते हैं। कोई तारीख, जैसे कोई शादी की तारीख है, कोई और सगाई की तारीख है, या कोई और तारीख है, कोई प्रोग्राम जो कोई, कोई नई संस्था गठित हुई थी उसका कोई एक डेट आता है हर साल, उसकी फिर आप फंक्शन सेलिब्रेट करते हैं। तो एक तारीख होती है जिसको आप मतलब नोटेड रहती है, उसको आप कहते हैं एनिवर्सरी। एनिवर्सरी, एनिवर्सरी आंसर हो जाएगा। अच्छा, बाकी शब्द क्या है? एनाक्रोनिज्म। एनाक्रोनिज्म होता है जब आप डेट में कंफ्यूज होते हो, आप समय का भ्रम होता हो, काल भ्रम, समय का जब भ्रम होता है तो उसे आप कहते हैं एनाक्रोनिज्म। क्रॉनिकल समझाओ, क्रॉनिकल इतिहास की जो डेट्स होती है उसको आप क्रॉनिकल कहते हैं, क्रोनिज्म कहते हैं। और एनाक्रोनिज्म मतलब जब आप उन डेट्स में आपको डाउट हो, आप कंफ्यूज हो रहे हो, भ्रम आपका हो रहा हो, तो उसे कहते हैं, तो वो नहीं होगा। एविएशन तो होता है एवी, एवी जो होता है ना वर्ड, ये जुड़ा हुआ है बर्ड से, फ्लाई से, फ्लाई उड़ने से जुड़ा हुआ है। तो एविएशन मतलब होता है उड़ने से संबंधित, रिलेटेड टू फ्लाई। तो जो ये हवाई जहाज वगैरह होते हैं जो उड़ते हैं, इनको भी आप विमानन कहते हैं, एविएशन, उनसे related, related to, uh, aeroplane, aircraft, तो उसको भी आप एविएशन कहते हैं। एविएशन डिपार्टमेंट भी होता है, ये फ्लाई उड़ने संबंधित है। इलिसिव मतलब भ्रमित, भ्रामक, जिसको जो इलिसिव है, जो झूठ है, मिथ्या है, भ्रामक है, जो सच नहीं है, जो ओरिजिनल नहीं है, उसको आप इलिसिव कहते हैं। जो भ्रामक है, जो भ्रम फैलाने वाला है, जो झूठ है, उसको आप इलिसिव कहते हैं। तो एक ऐसी डेट जो हर साल आती है उसको आप क्या कहेंगे?
एनिवर्सरी। तो आंसर हो जाएगा आपका एनिवर्सरी। ये teacher grade 3rd के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। अब आप क्वेश्चन नंबर 17 देखिए। A disease which ends in death, एक ऐसी बीमारी जिससे मृत्यु होगी, is not cold, वो इनमें से कौन सी नहीं है? डेडली, जिस जो मारेगी, घातक, और ये क्या है? कंटेज, कंटेजस। कंटेजस का मतलब होता है संक्रामक। संक्रामक बीमारी होती है जिससे मरे ना मरे कोई जरूरी नहीं है। फेटल मतलब घातक होता है, लीथल मतलब घातक होता है। तो डेडली, फेटल और लीथल, इन सब का मतलब तो प्राण घातक होता है, जिससे मरना निश्चित है, मरेंगे ही मरेंगे, प्राण घातक है, इसे तो मौत होगी, ठीक है ना। फेटल, लीथल और डेडली। ये एक जो कंटेजस आप देख रहे हैं वर्ड, संक्रामक, ये ऐसी बीमारी है जो एक दूसरे से फैलती है, इससे मौत हो ना हो कोई जरूरी नहीं है, ये संक्रामक बीमारी के लिए यूज होता है। तो कौन सा वर्ड ऐसा नहीं है जो डेथ से संबंधित हो, जिसे मरना ही होगा? तो तीन तो मरने से संबंधित है, कॉन्टेजस नहीं होगा, तो आंसर हो जाएगा बी, है ना। कंटेजस क्या बोलेंगे इसको आप लोग? कंटेजस, ठीक है, कंटेजस, ये इसका उच्चारण होगा। अब क्वेश्चन नंबर 18 देखिए। Hand writing that can not be read, थोड़ी देर पहले आया था, जो राइटिंग को आप पढ़ नहीं सकते, इलेजिबल, इनएलिजिबल तो वर्ड नहीं होता, इलेजिटिमेट होता है जो अवैध होता है, इनएडिटेड जिसको एडिट नहीं किया गया, इलेजिबल, आंसर हो जाएगा डी, थोड़ी देर पहले भी आया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, a building where aircraft are kept between flights. Aircraft का सिंगुलर भी एयरक्राफ्ट होता है, एयरक्राफ्ट का प्लूरल भी एयरक्राफ्ट होता है, तो एयरक्राफ्ट में एस लगाना गलत होता है, ठीक है ना। Aircraft are kept between flights, जब एयरक्राफ्ट की फ्लाइट्स होती हैं उनके बीच में उनको ना एक जगह रखा जाता है, एक बिल्डिंग होती है एयरपोर्ट पे, उनको वहाँ रखा जाता है और फिर उनका वहाँ पर मेंटेनेंस वगैरह होता है। उस जगह को क्या कहते हैं? आ, क्या उसे बुलवार्ड कहते हैं? बुलवार्ड, बुलवार्ड मीन्स, ये मैंने आपको नोट्स में दिया है, बुलवार्ड मीन्स होता है एक रास्ता, चौड़ा रास्ता जिसके दोनों तरफ पेड़ लगे होते हैं और पेड़ की छाया उस रास्ते पर होती है, खूबसूरती दिखाई देती है, पूरा एक वृक्ष विधि, मतलब पूरे पेड़ ही पेड़ लगे होते हैं दोनों तरफ और बहुत सुंदर नज़ारा होता है, उसको आप बोलते हैं बुलवर्ड, बुलवार्ड, बुलवार्ड, वृक्ष जहाँ पेड़ लगे होते हैं। अवेन्यू भी कहते हैं इसको, अवेन्यू। फोर्थ स्टेट तो जगह का नाम हो गया। डॉक यार्ड होता है, ये शिप के लिए यूज होता है।
यहाँ एयरक्राफ्ट आया ना, ये शिप के लिए होता है, वो सेम काम करता है। बिल्डिंग होती है जहाँ पर, अ, मतलब एक जगह होती है बंदरगाह पे जहाँ शिप को मेंटेनेंस किया जाता है। और हैंगर होता है एयरक्राफ्ट के लिए, ये एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पे होता है हैंगर, जहाँ एरोप्लेन को, एयरक्राफ्ट को रखा जाता है, उनका थोड़ा मेंटेनेंस भी कर लिया जाता है। तो आंसर अपना होगा हैंगर, ठीक है ना। 19 का आंसर हो जाएगा हैंगर। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20। A basic unit of measurement of information storage in a computer. Computer में जो स्टोरेज रखी जाती है इंफॉर्मेशन, उसको मापने के लिए भाई कितना स्टोर कर सकते हो। तो आजकल तो गीगाबाइट्स आ गए, मेगाबाइट्स। एक्चुअली का छोटा पार्ट जो है, इसका बेसिक यूनिट जो है इसकी वो है byte. Data byte byte byte, byte ये वाला नहीं, बाइट बी वाई टी, जो कंप्यूटर में जो काम आता है, ये स्टोर करने की एक यूनिट है, बेसिक यूनिट है जो कंप्यूटर में यूज की जाती है, बी वाई टी ई। तो आंसर हो जाएगा सी। ओके, अलग-अलग एग्जाम में, कोई आरपीएससी LDC एग्जाम में आया, कोई टीचर्स के एग्जाम में आया, कोई कहाँ पर आया, बट सारे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। अच्छी बात यह है। किलिंग और murder for political reasons, political reasons के लिए किसी को मारना, बड़े अधिक बड़े नेता को मारना, that is known as assassination. Assassination. Suicide, ये तो खुद को मारना होता है, आत्महत्या होता है। जीनोसाइड, ये तो भाई सुसाइड तो आत्महत्या हो गया। जीनोसाइड पूरी जाति को खत्म करना हो गया, जाति संहार। असैसिनेशन होता है ये वाली बात, किलिंग और मर्डर फॉर पॉलिटिकल रीजंस, तो आंसर हो जाएगा सी। होमिसाइड होता है नर हत्या, मानव हत्या, होमिसाइड ह्यूमंस को मारना, ठीक है ना, होमिसाइड होगा। जीनोसाइड पूरी एक जाति विशेष को खत्म करना, जैसे हिटलर ने किया, ठीक है ना। असैसिनेशन होता है बड़े नेता, पॉलिटिकल लीडर को मारना, किलिंग और मर्डर ऑफ पॉलिटिकल लीडर या फॉर पॉलिटिकल रीजंस, तो वो असैसिनेशन कहलाएगा, असैसिनेशन, ठीक है। तो ये, ये रीजन, ये उसका आंसर हो गया सी। Question number 22, his handwriting is not clear enough to be read. तीसरी बार क्वेश्चन आ गया, थर्ड टाइम, इलेजिबल, इलेजिबल आंसर हो जाएगा ये। इलिटरेट होता है निरक्षर, इनफॉलिबल होता है अचूक, जिससे जो गलती ना हो, जो फेल ना हो कभी। लेजिबल होता है जिसको पढ़ा जा सके, वो लेजिबल होता है। इलेजिबल जिसको पढ़ा ना जा सके। थर्ड टाइम क्वेश्चन आ गया, आंसर हो जाएगा सी।
अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड देखिए, he is a child without parents, वो ऐसा बच्चा है जिसके पेरेंट्स ही नहीं है, माँ बाप ही नहीं है, अनाथ। अनाथ को English में कहते हैं ऑर्फन, ऑर्फन, तो ये आंसर हो जाएगा ऑर्फन। इन्फेंट होता है शिशु, छोटा बच्चा, बहुत छोटा, जिसका एक टेक्निकली बात करें तो इसका पहला जन्मदिन भी नहीं मना हुआ अभी तक, जीरो से एक साल तक का जो बच्चा होता है उसको इन्फेंट कहते हैं, हिंदी, हिंदी में शिशु कहते हैं। ऑर्फन अनाथ होता है जिसके माँ बाप नहीं होते, पेरेंट्स नहीं होते, तो अपना आंसर ये हो जाएगा। मदरलेस जिसकी माँ नहीं हो, फादरलेस जिसके पिता नहीं हो, और ऑर्फन जिसके माता पिता दोनों नहीं हो, तो अपना आंसर होगा ऑर्फन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए twenty fourth, murder of one's child, अपने बच्चे को ही मार देना। तो फिलीसाइड होता है, फिली यानी बच्चा, चाइल्ड, तो बच्चे को मार देना फिलीसाइड, आंसर हो जाएगा। मैट्रीसाइड मां को मार देना, पैट्रीसाइड पिता को मार देना, और पिडोफाइल, फाइल यानी मैंने बताया था लवर, प्रेमी, और पिडो होता है बच्चा, पीडियाट्रिक सुना होगा आपने, जो बच्चों का डॉक्टर होता है उसको पीडियाट्रिक कहते हैं। तो पीडियोफाइल, पीडियोफाइल इसका मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो बच्चों से प्यार करता है, मतलब जो बच्चों के साथ सेक्स करना चाहता है। हिंदी में कहते हैं बाल वासना। कुछ लोगों में ये बीमारी होती है कि उनको छोटे बच्चों के साथ सेक्स करना अच्छा लगता है, तो ऐसे लोगों को कहते हैं पिडोफाइल, पिडोफाइल। मैट्रिसाइड माँ की हत्या करना, पैट्रिसाइड पिता की हत्या करना, फिलीसाइड बच्चे की, अपने खुद के बच्चे को मार देना, फिलीसाइड। तो आंसर हो जाएगा इसका ए, ठीक है ना। यस, ट्वेंटी फिफ्थ देखिए आप, one who copies from other writers, ऐसा कोई लेखक जो दूसरों के काम को कॉपी करता है, दूसरे राइटर को कॉपी करता है, साहित्य की चोरी करता है वो, ठीक है ना। तो ऑफेंडर तो अपराधी होता है, कंटेंडर दावेदार होता है, कंटेंडर जो कंटेंट्स में भाग लेता है, जो कॉन्टेस्ट में भाग लेता है, प्रतियोगिता में, उसको कंटेंडर कहते हैं। <clears throat> एंटागोनिस्ट का मतलब होता है विलन, दुश्मन, एनिमी, जो हीरो का ऑपोजिट होता है नाटक में, ड्रामा के अंदर। प्रोटागोनिस्ट होता है हीरो, मेन कैरेक्टर, और उस मेन कैरेक्टर का जो दुश्मन होता है उसको बोलते हैं एंटागोनिस्ट। तो ये वो नहीं होगा। हाँ, प्लेजियरिस्ट, प्लेजियरिस्ट होता है साहित्यिक चोर, जो साहित्य की चोरी करता है, साहित्य चोर, जो साहित्य की चोरी करे उसे आप क्या कहते हैं? प्लेजरिस्ट। क्या कहेंगे दोस्तों उसको आप? प्लेजरिस्ट कहते हैं, ठीक है ना। ये आंसर हो जाएगा D. Now question number twenty six, गवर्नमेंट रन बाय पीपल, ऐसी सरकार जो लोगों के द्वारा चलाई जाती है, जनता के द्वारा, प्रजा के द्वारा चलाई जाती है, उसे प्रजातंत्र या लोकतंत्र कहते हैं हिंदी में। English में उसे आप डेमोक्रेसी कहते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा डेमोक्रेसी। बाकी के ऑप्शन क्या है? मोनार्की मतलब होता है राजतंत्र, राजा का शासन, मोनार्की। ब्यूरोक्रेसी होता है नौकरशाही, ऑफिशियल्स, अधिकारियों का शासन। ऑटोक्रेसी होता है कोई एक ही व्यक्ति शासन करता है, वो किसी दूसरे की सुनता ही नहीं है, खुद के ही डिसीजन चलाता है, उसे आप कहते हैं ऑटोक्रेसी। तो अपना आंसर हो जाएगा डेमोक्रेसी, ठीक है ना। ट्वेंटी सिक्स का आंसर हो जाएगा डेमोक्रेसी। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे। Something kept as a reminder of an event. आप किसी इवेंट, किसी, किसी प्रोग्राम में गए थे और वहाँ के रिमाइंडर के रूप में, वहाँ के याददाश्त के तौर पर आपको कुछ दिया जाता है, आप कुछ रखते हो उस याददाश्त के तौर पे। कहीं आप घूमने गए और वहाँ घूमने के लिए गए तो वहाँ के एक याददाश्त के रूप में कोई चीज़ ले आए। किसी मेले में गए तो वहाँ से कुछ ले आए, किसी के प्रोग्राम में गए तो वहाँ से कुछ लेकर आए, किसी ने कुछ दिया आपको। तो वो जो निशानी होती है, एक स्मृति चिन्ह होता है, एक प्रतीक होता है वहाँ की याददाश्त के तौर पर, उसे आप कहते हैं अवार्ड नहीं, बायोग्राफी तो जो आपकी जो जीवन लिखता है उसको प्राइज इनाम कहते हैं उसको, या उसको सुवनियर कहते हैं। सुवनियर, तो सुवनियर बिल्कुल सही है, ये स्मृति चिन्ह होता है। सुवनियर स्मृति चिन्ह जो याददाश्त के रूप में हम लोग रखते हैं, ठीक है ना, उसे आप क्या कहते हैं? सुवनियर। सुवनियर याददाश्त के तौर पे रखा जाता है दोस्तों इसको, souvenir. The study of plants, पौधों की स्टडी। जूलॉजी, ये तो जानवरों की होती है, एनिमल्स की। बायोलॉजी, बायोलॉजी जानवर और पौधे दोनों के लिए यूज होता है। जियोलॉजी ये ज्योग्राफी से रिलेटेड है, भू विज्ञान। बोटनी ये प्लांट से रिलेटेड है। एक्चुअली बायोलॉजी के दो पार्ट होते हैं, जूलॉजी इसमें जंतु शास्त्र होता है और बोटनी ये वनस्पति शास्त्र होता है, ये पौधों की बात करता है। तो ये बायोलॉजी के दो पार्ट हैं, जूलॉजी और बॉटनी, ठीक है ना। तो अपना आंसर इसमें हो जाएगा बॉटनी, पौधों की बात कर रहे हैं तो बॉटनी आंसर होगा प्लांट्स, ठीक है। तो ट्वेंटी एट हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं twenty nine, murder of a king, राजा का मर्डर। मैंने बताया था राजा के मर्डर को क्या कहते हैं हम लोग, मैट्रिसाइड, ये तो माँ की हत्या होती है। Regicide, yes, killing of king.
रेजिसाइड। अक्सरीसाइड ये पत्नी की हत्या होती है, ठीक है ना, पत्नी की हत्या। अक्सरीसाइड क्या होता है दोस्तों? ये पत्नी हत्या होती है। और पेरीसाइड कोई भी रिलेटिव या माँ बाप की हत्या, पेरेंट या रिलेटिव्स, उनकी हत्या को बोलते हैं पेरीसाइड। अक्सरीसाइड होता है पत्नी की हत्या, wife, killing of wife. Matricide mother, माँ की हत्या। साइड यानी किलिंग होता ही है, जो मैंने बता दिया पहले भी आपको। तो ये बहुत सारे वर्ड्स हैं, इनको एक साथ आप याद करेंगे, इस तरह ज़्यादा अच्छा याद होगा आपको। Regicide killing of king, uxoricide wife का लिए होता है, पैरो पेरी। अच्छा, एक काम और कर सकते हैं आप, जब One Word अगर आप कर रहे हैं ना, तो आप क्या करें, जब मोबाइल में आप देखें या आप डिक्शनरी में चेक करते हैं तो ना इन शब्दों के आपको मूल शब्द मिलेंगे, उससे याद करना ज़्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए। आप इन वोकैब को याद करने के लिए ना, वोकैब को याद करने के लिए एक बुक भी पढ़ सकते हैं, वो बहुत अच्छी एक वोकैब पे एक अच्छी है, मेड English इजी करके एक आती है, अ, बहुत अच्छी बुक है वो, नॉर्मन लुइस की, नॉर्मन लुइस, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। इससे ना वो सारा दे रखा है कि भाई साइड यानी किलिंग होता है, मैट्री माँ के लिए यूज़ होता है, मदर के लिए यूज़ होता है, तो आपको बहुत सारे वर्ड्स ऐसे याद हो सकते हैं एक साथ, ठीक है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा रेजिसाइड यानी कि राजा की हत्या। नेक्स्ट देखिए आप, that which can not be heard, वो चीज जिसे सुना नहीं जा सकता, वो क्या होता है? इनडेलिबल। इनडेलिबल मतलब जिसे मिटाया ना जा सके, इसको मिटा नहीं सकते। अमिट, इनऑडिबल, बिल्कुल जिसे सुन नहीं सकते। ऑडियो सुनना होता है, ऑडियो मतलब सुनना, ऑडिबल में सुनने योग्य, और इनऑडिबल जिसे सुना ना जा सके। तो अपना आंसर हो जाएगा बी। इनएक्सेसिबल, जहां पहुंच ना सके, बहुत दुर्गम जो जगह होती है जहां पहुंचना बहुत मुश्किल है, एक्सेस नहीं कर सकते, वहां पहुंच नहीं सकते। और इनविंसिबल यानी जिसे हरा नहीं सकते, अजेय, यहां पहुंच नहीं सकते, बहुत ही दुर्गम है, जहां जाना मुश्किल है। इनऑडिबल मतलब अश्रव्य, जिसे सुना न जा सके, which can not be heard, सुन नहीं सकते, उसको आप बोलते हैं इनऑडिबल। तो आंसर हो जाएगा बी। I hope कि आपको सारे पॉइंट समझ में आ रहे होंगे। मैं आपको बिल्कुल एक एक बात को ध्यान से बता रहा हूं। किलिंग ऑफ सेल्फ, खुद को मारना, suicide, murder, suicide, self killer, killer, suicide हो जाएगा, ये तो कई बार आ चुका अपना। आगे देखिए, The study of human behaviour and societies. Human behaviour और सोसाइटीज, मानव व्यवहार और समाज, उनके बारे में, मानव के बारे में, उनके समाज के बारे में, उनके व्यवहार के बारे में जो स्टडी होती है उसे आप क्या कहते हैं? आर्कियोलॉजी। आर्कियोलॉजी तो वो होता है कि ज़मीन के नीचे जो पुरानी चीज़ें छुपी पड़ी हैं, दबी पड़ी हैं, उनको निकाल के उनके बारे में जानकारी लेना और उन इतिहास की जानकारी लेना, वो आर्कियोलॉजी कहलाता है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन अलग हो गया। हिस्ट्री, एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रो मतलब होता है मानव, तो ये मानव से जुड़ा हुआ, ह्यूमन से जुड़ा हुआ जो साइंस है, स्टडी है, उसको आप बोलते हैं एंथ्रोपोलॉजी। एल ओ जी वाई लजी होता है, इसका मतलब होता है साइंस, स्टडी, साइंस। तो किसकी साइंस? एंथ्रो। एंथ्रो मतलब होता है मानव, तो मानव जाति की जो, जो उनके बिहेवियर और उनके सोसाइटीज़ के बारे में जो स्टडी होती है उसको आप बोलेंगे एंथ्रोपोलॉजी। आंसर हो जाएगा 32 का डी, एंथ्रोपोलॉजी। अब आगे देखिए आप लोग, next question 33, John is a person who collects stamps. थोड़ी देर पहले भी आया था, जो लोग स्टैम्प्स, जो डाक टिकट को इकट्ठा करते हैं उसे फेलाटेलिस्ट कहते हैं, फिलाटेलिस्ट। उसे क्या कहते हैं हम लोग? फिलाटेलिस्ट कहते हैं। बिब्लियोफाइल होता है जो बुक से, फाइल यानी प्रेमी, फिल फाइल, बिब्लियो यानी बुक्स, जो बुक्स को प्रेम करते हैं, पुस्तक प्रेमी, उनको बिब्लियोफाइल कहते हैं। आर्कियोलॉजिस्ट, जो आर्कियोलॉजिस्ट जो आर जो होता है ना, जो, अ, पुरातत्व, पुरानी चीज़ें जो ज़मीन में दबी पड़ी हैं, मंदिर, पुराने सिक्के, पुराने घर, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, इनमें जो चीज़ें जो जानकारी लेते हैं उनको आप बोलते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, पुरातत्व को जो करते हैं। और न्यूमिस्मेटिस्ट, न्यूमिस्मेटिस्ट होते हैं जो सिक्के इकट्ठे करते हैं, पुराने सिक्के, पुराने सिक्कों को इकट्ठे करने वाले कहलाते हैं न्यूमिस्मेटिस्ट। क्या कहते हैं इनको हम लोग? न्यूमिस्मेटिस्ट, पुराने सिक्कों को इकट्ठे करने वाले। तो अपना आंसर हो जाएगा, जो स्टाम्प इकट्ठा करते हैं उनको बोलते हैं फिलाटेलिस्ट। तो आंसर हो जाएगा डी। अब देखिए 34, killing of new born baby. अभी जस्ट एक बच्चा पैदा हुआ है और उसको पैदा होते ही मार देना। जैसे हमारे इंडिया में खासकर राजस्थान, हरियाणा, यूपी, पंजाब, ये जो नॉर्थ इंडियन जो स्टेट्स है, इनमें आपने देखा होगा लड़कियों को पैदा होते ही मार दिया जाता था या अभी भी मारा जाता है, तो उसे कहते हैं भ्रूण हत्या। English में कहते हैं इसको क्या? Infant murder, infanticide, child killer, genocide. Infanticide, infant होता है शिशु, और साइड यानी होता है किलिंग, मारना। तो छोटे बच्चों को मारना, जो पैदा हुए हैं अभी न्यू बॉर्न बेबीज है, उनको मारना कहलाता है इन्फेंटिसाइड। जीनोसाइड होता है पूरी जाति का मार देना, जाति संहार, वो कहलाता है जीनोसाइड। तो इन्फेंटिसाइड अपना आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number 35, this plate is liable to be easily broken. जो चीज इजीली ब्रोकन हो जाए उसे कहते हैं ब्रिटल। ब्रिटल, बिल्कुल ब्रिटल आंसर हो जाएगा। डेलिकेट, रफ, टफ नहीं, ब्रिटल, जो तुरंत टूट जाती हो, तो कांच वगैरह के लिए यूज करते हैं ब्रिटल। ब्रिटल मतलब तो जल्दी टूट जाती है, उसको ब्रिटल कहते हैं। आंसर ए हो जाएगा। 36, a person who studies the influence of heavenly bodies on human beings. जो हेवनली बॉडीज हैं, ग्रह नक्षत्र, उनका ह्यूमन बीइंग्स पर, मानव जाति पर क्या प्रभाव पड़ता है, मानव पे क्या प्रभाव पड़ता है ग्रहों का, नक्षत्रों का, तो उसे कहते हैं आप ज्योतिषी। ज्योतिषी कहते हैं। शॉफर ड्राइवर होता है, एम्बेसडर राजदूत होता है, एस्ट्रोलॉजर ये ज्योतिष होता है। जो ज्योतिषी मतलब जो हेवनली बॉडीज हैं उनका ह्यूमन बींग्स पे क्या प्रभाव रहता है उसका अध्ययन करते हैं। और ऐसा ही एक वर्ड होता है एस्ट्रो। एस्ट्रोलॉजर तो ज्योतिष हो गया जो मानव के पर प्रभाव को बताता है। और एक होता है एस्ट्रोनोमर, ये भी अंतरिक्ष से जुड़ा हुआ है, हेवनली बॉडी से जुड़ा हुआ है। एस्ट्रो मतलब हेवनली बॉडीज ही होता है एस्ट्रो। तो एस्ट्रोनोमर मतलब होता है जो अंतरिक्ष में जो लोग जाते हैं और अंतरिक्ष ग्रहों का अध्ययन करते हैं, ये एक प्रकार के साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है ना। खगोल विज्ञानी कहते हैं इसको, खगोल विज्ञानी, एस्ट्रोनोमर, अंतरिक्ष विज्ञान के जो जानकार होते हैं उनको एस्ट्रोनोमर कहते हैं, खगोल विज्ञानी। क्या कहते हैं इनको हम लोग? खगोल विज्ञानी, एस्ट्रोनोमर। तो ये मानव पर क्या प्रभाव पड़ता है उसका अध्ययन नहीं करते हैं, वो ज्योतिष वाले लोग करते हैं, तो वो एस्ट्रोलॉजर हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा एस्ट्रोलॉजर, 36 का astrologer. Okay, now question number 37, a remedy for all diseases, सभी बीमारियों का इलाज, रामबाण औषधि, उसको हम बोलते हैं पनेशिया। अच्छा, पनेश क्या होता है? ये a stylish way of doing something, stylish and confident way of doing something, किसी काम को करने का स्टाइलिश तरीका, बहुत उम्दा प्रदर्शन करते हैं, शानदार तरीके से काम करना, that is known as panache.
और ये क्या वर्ड होता है? पैलिएटिव। पैलिएटिव मतलब होता है ये ऐसी एक दवा होती है, एक ऐसा तरीका होता है, मेडिकल ट्रीटमेंट होता है जो आपके दर्द को कम कर देगा, लेकिन दर्द को जड़ से ख़त्म नहीं करेगा। दर्द को केवल रिड्यूस करेगा, केवल, अ, डिक्रीज करेगा, कम करेगा, बट उसको ना, उसका इलाज नहीं करेगा परमानेंट। तो ऐसी दवाई को बोलते हैं पैलिएटिव, ऐसे ट्रीटमेंट को बोलते हैं पैलिएटिव। पनेशिया होता है हर बीमारी का इलाज, रेमेडी फॉर ऑल डिजीज, ये बहुत प्यारा वर्ड है पनेशिया, रामबाण। और पैनेक्स जो है ये एक्चुअली पैनेक्स और पनेशिया एक जैसे वर्ड ही हैं, इन्होंने पता नहीं क्यों दिया है यहाँ पे, बट आप फिर भी अगर आंसर करना हो तो पनेशिया करना। पैनेक्स मतलब होता है एक हर्ब होती है, एक औषधि होती है चाइनीज, जो ना बहुत सारी बीमारियों में काम आती थी सही करने के लिए। तो ये पैनेक्स ही वर्ड, पनेशिया एक ही फैमिली के वर्ड है, बट जो रेमेडी फॉर ऑल डिजीजेज है इसके लिए जो प्रॉपर One Word है वो हमारा पनेशिया होगा। पनेश क्या होता है? Stylish and confident way of doing something. Palliative एक दर्द निवारक पीड़ानाशक दवा है जो कुछ समय के लिए पेन किलर टाइप कह सकते हो आप, खत्म, थोड़ा देर के लिए खत्म करती है उसको। तो आंसर हो जाएगा पनेशिया। फिर देखिए आप लोग next, a person coming to the foreign land, एक व्यक्ति जो फॉरेन लैंड में आता है, कमिंग, ये ध्यान रखना coming word, to settle there, वहाँ सेटल होने के लिए वहाँ पे आता है। तो देखो एक वर्ड होता है माइग्रेंट, माइग्रेंट यानी एक देश से दूसरे देश में जाना, from one country to another country, एक देश से एक देश से दूसरे देश में जाना, that is known as migrant, migration, migrant होता है। और इम का मतलब होता है इन, जो एक देश से दूसरे देश में आता है वो इन हो गया। और एमिग्रेंट, इमिग्रेंट, तो ई एम का मतलब हो गया एक्स, ई मतलब एक्स, एक्स मतलब आउट, बाहर जाता है। तो यहां लिखा हुआ है कमिंग, कमिंग यानी आना, आना मतलब इन, इन मतलब इम, तो इम वाला आंसर होगा, ए आंसर करेंगे। 38 का आंसर आपको क्या करना पड़ेगा, ए करना पड़ेगा। इमिग्रेंट, एमिग्रेंट क्या होता है? आप, ये होता है अप्रवासी, जो प्रवासी अपने देश में आता है, आ आता है प्रवासी, दूसरे देश का अपने देश में आता है, अप्रवासी। और एमिग्रेंट क्या होता है, जो अपने देश से दूसरे देश में जाता है, एक्स आउट, इस देश से दूसरे देश में जाएगा, गोइंग आउट, वो जा रहा है।
इम आ रहा है, इन, ऐसे याद रखो आप। टूरिस्ट और सेटलर ये अलग वर्ड हो गए। आंसर हो जाएगा ए। 38 का आंसर ए करेंगे। फिर देखिए 39, किलिंग ऑफ अ चाइल्ड, बच्चे को मारना, तो इन्फेंटिसाइड हो सकता है और फिलिसाइड हो सकता है। होमिसाइड मतलब तो होता है किसी मानव की हत्या, जीनोसाइड पूरी जाति की हत्या, इन्फेंटिसाइड बच्चे की हत्या, चाइल्ड की हत्या, छोटे बच्चे की, न्यू बेन बेबी की हत्या करना। सुसाइड मतलब खुद को मार लेना। तो अपना आंसर हो जाएगा इन्फेंटिसाइड। तो आपने देखा साइड पे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, मर्डर पे बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो जितने भी साइड वाले जो मैंने आपको नोट्स में दिए हैं ना, उनको आप एक काम कर सकते हैं, अलग से नोटबुक में सी I D side वाले किलिंग वाले वर्ड एक साथ लिख लो, ठीक है ना, तो उससे आपको और ज़्यादा अच्छा याद करने का तरीका हो जाएगा। फोबिया वाले वर्ड एक साथ कर लो, मैनिया वाले वर्ड एक साथ कर लो, फिल वाले वर्ड एक साथ कर लो, इससे ना ये लजी वाले वर्ड एक साथ कर लो, जो जो साइंस वाली बात है लजी, तो इससे थोड़ा ईजी हो जाएगा याद करना आपके लिए। मेरी बात को आपने ध्यान सुना होगा, आई होप। इन्फेंटिसाइड का आंसर हो जाएगा 40। A building where an audience sits, जहां पे ऑडियंस बैठते हैं उस बिल्डिंग को क्या कहते हैं? ऑडिटोरियम। ऑडियो से बना ऑडिटोरियम। एक्वेरियम तो पानी, जहां पानी के अंदर वो मछलियां वगैरह रखते हैं उसको एक्वेरियम कहते हैं। जिम्नेजियम जिम का काम करेगा, स्टेडियम खेलने का काम करेगा, ऑडिटोरियम ऑडियंस बैठते हैं और प्रोग्राम देखते हैं उसको ऑडिटोरियम कहेंगे, ठीक है ना। ऑडिटोरियम सभागार, जहां सभा होती है, ऑडियंस बैठते हैं, मीटिंग होती है और लोग देखते हैं, ऑडियंस जहां बैठते हैं उसको ऑडिटोरियम कहते हैं। A government in which all religions are honoured, एक ऐसी गवर्नमेंट जहां पे सारे धर्मों को ऑनर किया जाता है, सभी धर्मों का सम्मान किया जाता है, उस गवर्नमेंट को कहते हैं सेकुलर गवर्नमेंट, धर्मनिरपेक्ष सेकुलर। कम्युनिस्ट साम, ये तो साम्यवादी हो गई, सोशलिस्ट समाजवादी हो गई, सेकुलर धर्मनिरपेक्ष हो गई, जो किसी भी धर्म को महत्व नहीं देती, उसके लिए सब धर्म बराबर हैं, वो सभी धर्मों का ऑनर करती है, सेकुलर। इंडिया, अमेरिका, इंग्लैंड, ये सारे देश सेकुलर कंट्रीज हैं जहां सभी धर्मों का सम्मान किया जाता है। तो सेकुलर हो गया। कैपिटलिस्ट पूंजीवाद देश होता है, तो आंसर हो जाएगा सी, ठीक है ना, 41 का सी। 42, customs and habits of a particular group, एक पर्टिकुलर ग्रुप की जो कस्टम्स होती हैं, जो उनकी रीति रिवाज होते हैं, उनको आप क्या कहते हैं? रिचुअल्स, रीति रिवाज, राइट्स, रीतियां, ट्रेडिशन, परंपरा, सारे वर्ड जैसे हो गए। Customs and habits of particular, particular group के हैबिट्स और कस्टम्स को मोरेज कहते हैं।
ट्रेडिशन, राइट्स और रिचुअल तो सभी के लिए हो सकता है, किसी की भी परंपरा, किसी के भी रीति रिवाज, रिचुअल्स, राइट्स, ट्रेडिशंस। लेकिन मोरेज होता है किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप के जो रीति रिवाज है। कहीं आप गए और उस गांव में उस एक जाति विशेष के, उस वर्ग विशेष के जो रीति रिवाज है उनको दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? मोरेज कहते हैं। मोरेज, उच्चारण क्या होगा इसका? मोरेज। तो ये आंसर, ये कोर्ट एल डी जयपुर में पूछा गया था, हालांकि कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, लेकिन सबसे अच्छा आंसर इसका मोरेज ही था। ओके, अब आगे देखिए 43, a man does not know how to read and write. एक आदमी जो नहीं जानता कैसे लिखते हैं कैसे पढ़ते हैं, उसे आप निरक्षर कहते हैं, उसको निरक्षर अनपढ़ कहते हैं। तो वो अनएजुकेटेड होता है क्या? अनएजुकेटेड होता है कि इलिटरेट होता है कि इग्नोरेंट होता है कि ऑब्लिवियस होता है? ऑब्लिवियस तो होता है जिसे ये नहीं पता होता है कि उसके चारों ओर क्या घटित हो रहा है, बहुत बेखबर लोग होते हैं, इनको कोई होश नहीं होता कि उसके आसपास क्या चल रहा है, क्योंकि ये न्यूज़ नहीं सुनते, ये न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते, तो ये, ये सोशल मीडिया पे भी एक्टिवेट नहीं है, इन लोगों को पता ही नहीं कि इनके आसपास क्या हो रहा है। बहुत भोले, बहुत बेखबर लोग हैं, ना समझ लोग हैं, भुलक्कड़ लोग हैं, ऑब्लिवियस। इग्नोरेंट होता है अज्ञानी, इसको ज्ञान नहीं है। इलिटरेट होता है ये निरक्षर है, इसको ना लिखना आता है ना पढ़ना आता है। तो ज़्यादा अच्छा आंसर ये होगा। अनएजुकेटेड मतलब इसको लिखना पढ़ना तो आता है लेकिन उस ज्ञान को यूज़ करना नहीं आता, वो एजुकेट नहीं हो पाया, उसको अनएजुकेटेड कहते हैं। तो ज़्यादा प्रॉपर अच्छा वर्ड इसके लिए होगा इलिटरेट, निरक्षर, अनपढ़, जिसको पढ़ना लिखना ही नहीं आता। तो 43 का बी हो जाएगा। 44, government by a ruler who has unlimited power. एक ऐसा रूलर, ऐसा शासक की सरकार जिसके पास अनलिमिटेड पावर है, कोई उसके ऊपर अंकुश नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, निरंकुश शासन, ऑटोक्रेट कहते हैं उसको, और ऐसे शासन को ऑटोक्रेसी कहते हैं। निरंकुश, निरंकुश शासन। मोनार्की राजतंत्र होता है, एनार्की जो राज को मानते नहीं, ये अराजकतावाद होता है, अराजकतावादी। ब्यूरोक्रेसी होता है नौकरशाही, जब ऑफिशियल्स, अधिकारियों का शासन जो होता है उसे आप ब्यूरोक्रेसी कहते हैं। तो अपना आंसर इसमें होना चाहिए ऑटोक्रेसी। 44 का आंसर होना चाहिए ऑटोक्रेसी। ऑटो मतलब जिसकी अकेले की ही चलती हो, अकेले की, वो किसी की नहीं सुनता, उस पर कोई पावर नहीं है, उसके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है, खुद के पास ही अनलिमिटेड पावर है, उसे आप कहते हैं ऑटोक्रेसी। अनार्की मतलब होता है जहां राज होता है, राजा होगा ही नहीं। मोनार्की मतलब राजा का तंत्र और ब्यूरोक्रेसी नौकरशाही। तो आंसर हो जाएगा अपना इसका ऑटोक्रेसी, यानी कि बी आंसर होगा। 44 का आंसर होगा बी।
45, the animals of a particular region, एक पर्टिकुलर क्षेत्र के जो एनिमल्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? फ्लोरा। नहीं, फ्लोरा तो होता है पर्टिकुलर रीजन के प्लांट्स जिनसे फ्लावर्स बनते हैं। म्यूजियम तो स्थान संग्रहालय हो गया, जू चिड़ियाघर हो गया, एनिमल पर्टिकुलर रीजन। और फोना, इसको कहते हैं फोना। फोना मतलब एनिमल्स, एक पर्टिकुलर एरिया के एनिमल्स को फोना कहते हैं और, अ, प्लांट्स को आप फ्यूना, अ, अ, फ्लोरा कहते हैं। तो फ्यूना एंड फ्लोरा ऐसे बोला भी जाता है, जो साइंस के लोग जानते होंगे, फ्यूना एंड फ्लोरा। तो, अ, सॉरी, फोना एंड फ्लोरा। तो फोना क्या हो गया? एक पर्टिकुलर रीजन के जो एनिमल्स होते हैं उनको आप फोना कहते हैं और पर्टिकुलर रीजन के जो प्लांट्स होते हैं उनको फ्लोरा कहते हैं। तो फोना एंड फ्लोरा या फ्लोरा एंड फोना ऐसा कहा भी जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा fauna D. 46, life history of a person, एक व्यक्ति की life history written by another, जो दूसरा कोई लिखता है, मतलब किसी व्यक्ति की जीवन कथा जो दूसरा लिखे उसे बायोग्राफी कहते हैं और खुद लिखे उसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। ऑटोबायोग्राफी जो खुद लिखे, जो दूसरा लिखे वो बायोग्राफी। बिब्लियोग्राफी जो पुस्तकें लिखता है उसको बिब्लियोग्राफी कहते हैं। मेमोर क्या होता है? आपने कोई घटना देखी, आपके जीवन की कहानी नहीं हो, आप जा रहे थे और आपने कोई घटना देखी, वो आपके दिमाग में मेमोरी में इतनी भस गई, इतनी अच्छी लगी कि आपने कहीं उसका वर्णन कर दिया, उसे कहते हैं मेमोर। वो किसी और के साथ भी घटित हो सकती है, उसमें हम भी इंक्लूड हो सकते हैं, बट वो हमें याद में रह गई, स्मृति में रह गई हमारे, तो उसको हम लोग लिख रहे हैं, अब उसका वर्णन कर रहे हैं, उसको मेमोर कहते हैं। बट लाइफ हिस्ट्री पूरा आपके जीवन की कहानी को लिखना, खुद लिखते हैं तो ऑटोबायोग्राफी, कोई दूसरा लिखता है बाय अनदर, देना रिटर्न बाय अनदर, इसलिए यहाँ पर आंसर होगा बायोग्राफी। तो 46 का आंसर बी हो जाएगा, बायोग्राफी। आगे चलते हैं। 47, a person who does not believe in any religion, एक ऐसा व्यक्ति जो किसी भी धर्म में, भगवान में विश्वास नहीं करता, ठीक है ना, उसे आप क्या कहते हैं? उसे आप हिंदी में कहते हैं वो नास्तिक, इंग्लिश में कहते हैं उसको अथीस्ट। थीस्ट होता है आस्तिक, अथीस्ट होता है नास्तिक। तो यहाँ अथीस्ट दिया हुआ है, नास्तिक, जो किसी भी धर्म में, भगवान में विश्वास नहीं करता। फिलाटेलिस्ट होता है जो डाक टिकट संग्रह करता है। रेशनलिस्ट जो रेशन, जो तर्क वितर्क करता है। और जो पेगन है, पेगन का मतलब तो होता है जो बहुत ही ज़्यादा भगवान को और इनको विश्वास करता है और उनकी मूर्ति पूजा करता है। ये लोग मूर्ति पूजक होते हैं, बुद्ध, बुत परस्त होते हैं। ये, ये भगवान की मूर्तियां बनाकर उनको पूजते हैं। जैसे हमारे हिंदू जो लोग हैं वो, वो पेगन होते हैं, या, अ, पुराने ज़माने जो ग्रीक लोग थे, जो यूनानी लोग थे, वो भी देवी देवताओं की मूर्ति बनाकर उनकी पूजा किया करते थे, उनको पेगन कहते हैं। तो ये तो इसका ऑपोजिट हो गया एक तरह से। अथीस्ट आंसर होगा जो किसी भी धर्म में भगवान में विश्वास नहीं करते हैं।